कि बहुत स्वागत है आपका हमारे शेनल में इस वीडियो में आप सभी से बात करने वाला हूं कि एससी जूनियर इंजिनियर सिभील मेकैनिकल एलेक्ट्रिकल के लिए जो तुर्फटा उजे 19 फॉर्म आई थी उसमें आप सभी को कैसा जो है वह वह इड़ोडियो सर्टिफि की एक शा information जो आपके शर्लेट होगा कैसा format आपका AWS का होना चाहिए अगर आपके पास certificate महीं है तो आप कैसे ले सकते हैं भी और आगर आपके बढ侈पस मैं डिसकूर्म परशल네 मैं नहीं तो अनंते कि वीडियो जो है वह इन होने वाला है तो 8-9 मिनट्स के वीडियो होने वाला है थोरा बोडिंग हो सकता है लेकिन आप इसे 1.5 के स्पीड पे प्लेबैक स्पीड पे आप इस वीडियो को देखे ताकि आपको बोडिंग भी नहीं लगे सबसे पहले बात करते हैं क्रूसियल लेट की तो क्रूसियल लेट देखे क्या होता है जो लास्ट डेट ओफ एप्लिकेशन फॉर्म होता है उसे ही क्रूसियल लेट कहते हैं तो देखे यहाँ पे क्रूसियल लेट क्या है 12.9.2019 यानि कि आपकी सर्टिफिकेट्स जो है 12.9.2019 तक देखी जाएंगी तो EWS का चुकि 2019 में ये नया-nया EWS आया ही था जन्वडी 2019 में ही आया था तो इसलिए आपको EWS का उतना ज्यादा ये पंगा नहीं करेंगे तो अगर आपके पास EWS जो है वो सर्टिफिकेट पुराना वाला नहीं है यानि 2019 का सर्टिफिकेट नहीं है तो भी आपको उतना इंटेंसर लेने की जुरते ही है अगर आपके पास 2020 का सर्टिफिकेट है तो वो भी चल जाएगा 2021 का सर्टिफिकेट है तो भी चल जाएगा और अगर आपके पास 2022 का सर्टिफिकेट चुकि एक वीडियो है वीडियो है जो कि आगे भी students देखेंगे 2022 का भी certificate रहेगा तो वो भी आपका certificate valid रहेगा और यह ऐसा क्यों मैं कह रहा हूँ वो भी आगे मैं इस वीडियो में discuss करूंगा आप सभी से आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी की तैयारी से लेडेट कुछ महतपूर्ण points देखस करना चाहूंगा कि अगर आप कोई भी government job की तैयारी कर रहे हैं तो test book app से आप अपनी तैयारी कर सकते हैं इस app को download करने का जो link है वो description box में मैंने provide करा दिया है आप वहां से जाके एप को install कर सकते हैं और इस app में आप बहुत सारे government jobs की तैयारी कर सकते हैं जैसे एसे सी, railway, banking, civil services और भी बहुत सारी examinations एसे सी की अगर बात करें तो आप इसमें जो है वो CGL, GD Constable, CHSL, MTS और भी बहुत सारी examinations की आप तैयारी कर सकते हैं और आप देख सकते हैं कि SSJEE की आप तैयारी कर रहे हैं तो यहां पर आपको उसकी भी जो है मॉक्टर्स मिल जाती हैं तो आज ही जाएं और इस app को install करें जो download link है वो आपको description box मिल जाएगा और अगर आप कोई भी course purchase करना चाहते हैं तो आप coupon code का इस्तमाल करके 299 का जो है वो course 269 में मिल जाएगा आपको 10% का instant discount भी जो है वो coupon code मैंने provide करा दिया है तो जाएं और आज ही जो है वो app install करें देखिए format मैं आप सभी को दिखा दू format जो है वो NXR 9 NXR 9 जो है यह format है income and asset certificate to be produced by economically weaker section तो इसी format पर आप सभी को जो हो certificate देना है यहां पर आप सभी का किस राजी साब बिलॉग करते हैं वो बहराएगा यहां पर आपके certificate का number बढ़ाएगा जिस दिन यह certificate issue हुआ है वो date बढ़ाएगा यहां पर आपके जो हो details बढ़ाएगी कि आपका नाम क्या है आपके पीता जी का नाम क्या है आप कहां से बिलोंग करते हैं यह सबी और देखे यहाँ पे जो है फिनेंसियल एर बढ़ाएगा मिस एक साल पुराना जो है फिनेंसियल एर बढ़ाता है और फिर अगें यहाँ पे आपका नेम भराएगा कि आपका नाम और आप डीम से बनवाना है तो डीम का सिगनेचर होगा वो सभी और नीचे में जो है एक पासपोर्ट साइज फोटो ओके यह पासपोर्ट साइज फोटो में देखी यहाँ पे सेलफ एटेस्टेड लिखा रहता है तो एटेस्टेड का फॉर्म का क्या मतलब है कि करेंगे यह जो है वो फोटो आपका सेलफ एटेस्टेड हो जाता है ओके तो यह बाते आपको समझ में आई होंगी और यह जो है वो वैलिट फॉर्मेट है इसी फॉर्मेट पर आप सभी को बनवाना है यहाँ पर ध्यान देने वाली बात क्या है यहाँ पर देखें कि यह तो है वह सेंट्र लिखा हुआ है यह सेंट्र लिखा हुआ है मतलब इस सेंट्र government का format है कुछ states में जो है वहाँ पे state लिख रहेगा okay state list इस्ट का मतलब क्या होता है कि state का वह format है ओके तो इससे भी जो जह है वो ज्यादा मुश्किले आप सभी को नहीं होने वाई तो वीडियो में अभी तक मैंने जो है वो डिसकस कर लिया है कि इंट्रें इंट्रोडक्शन तो हो चुकी है कुरूसियल लेट्स के बारे में भी मैंने बात कर लिया है उसके बाद मैं अगर बात करूं तो यह दोनों पाइंट्स हो चुकी है वैलिडिटी इसके बारे मैंने बता दिया है आपको कुछ एक्षा इंट्फर्मेशन वह भी कुछ बताई है और को भी कुछ बाकी है फॉर्मेट्स हो चुकी है अगर आपके पास सर्टिफिकेट नहीं है तो सर्टिफिकेट कहां से बनवाना है आप इसे तहसील से बनवा सकते हैं या फिर ब्लॉक से बनवा सकते हैं तो यहां से जो है जाकर आप सर्टिफिकेट अपना बनवा सकते हैं उसके बाद अगर आपके पास वैलिडिट सर्टिफिकेट नहीं है तो आप जाएं और अ साथे सर्टिफिकेट्स जो है वो जैसे मांगे कैते वह ऐसा दिया आपने तो सी मतलब क्लियर मिलेगा और अगर पी मिला है मिन्स आपके जो वह सर्टिफिकेट्स दुबारा फिर से जो है वह एक बार वेडिफाई होंगे री चेक होगा तो उसमें आपको प्रिवीजनल यान अलग अलग जाती के लिए जैसे policy वहा सिर्फ एक जाती नहीं होती यह वहां पर काफी कश्य वह साल जाता है लेकिन Central Government के लेवल पर सिर्फ बीस ही देखा जाता है वहां पर state government का फॉरमेट अलग हो जाता है आप कुछ bonus points जो कि मैं सभी को देना चाहँगा देखें हर साल ओके bonus points मैं आप सभी को यह दिना चाहँगा कि हर साल आप सभी एक अपरील एक अपरील 2000 कुछ भी एक अपरील 2000 के बाद 2020 हो या 1921 हो एक अपरील से 31 मार्च जब भी आपका जो है यह फैनेंसियल एक फैनेंसियल एर इसे करिंसिडर किया जाता है तो अगर आपका बीच में इस से बीच में कभी भी से सर्टिफिकेट बनता है वरट को बन रहे है तो आपका सर्टिफिकेट यह मुत समझे कि अगले यहर के में तक वेलिड रहेगा वह आप certificate बनवा लो और एक बात याद रखना कि आप पहले अगर certificate बनवाओगे तो वह तहसीलदार के लेवल का बनेगा ओके तहसीलदार के लेवल का बनेगा लेकिन तहसीलदार लेवल के बनने के बाद आप जो है उसे block level SDO level से बनवा सकते हो और SDO level से बनने के बाद आप उसे DM level से बनवा सकते हो तो इतना जो है वह आपको करना होगा वैसे अगर आपके पास कोई भी पुराना certificate हो तो उतना जादा जो है वह इसू नहीं आएगा इससे क्योंकि यह जो है वह आपको provisionally accept कर लेते हैं बाद में आप certificate यह सभी दे दोके तो आपको जो है वह clearly accept कर लिया जाएगा लेकिन आपके पास एक certificate क्वाब का पस aan करें जो हो आपको आपको आपकी तैयारी में बहुत ही अच्छा स्थी पिरने का तरीका मिलेंगा और जीआ इसके सांथ-सांथ आप देखोगे तो एक रुपे से भी जो कम में जो है वो एक दिन की आप तयारी कर सकते हो टेस्ट दे सकते हो तो आज ही जाए और टेस्ट बुक एप को इंस्टॉल करें ओके अगर पिर भी अगर आपकी इसमें कोई भी डावट आती है तो कर सकते हैं और आपको कोई भी अगर सर्टिफिकेट बनवाने में या फिर आपके बनवाले कोई फिर सर्टिफिक यह सब बनेगा, ओके, so thanks for watching the video and have a good day.